इस्तीफा, जुर्म की सबसे बड़ी सजा, माफ़ी। समझदार को इशारा काफ़ी। तो भगवान सबको इशारे में समझने लायक अक्ल दे कि एक था कुम्हार। माटी, लीद, गार, चाक और नियाव से तंग आकर उसने छेनी हथौड़ा थाम लिया और देवी देवताओं की मूर्तियाँ गढ़ने लगा। उसका हाथ बेहद साफ़ था। हथौड़े की ठक ठक से वो कुछ ही दिनों में सारे इलाके में मशहूर हो गया। किसी और की गढ़ी मूर्तियाँ लोगों को पसंद ही नहीं आती। छोटे बड़े तमाम मंदिरों, थानों, देवरों और ठाकुर द्वारों में उसी की मूर्तियों की थापना होने लगी। उसके पास एक गधा था, गधे जैसा गधा, लंबोतरा चेहरा और वो ही ढैंचू ढैंचू का रेकना, वे ही लातें और वे ही सारी बातें। उसके मालिक कुम्हार ने मौज में आकर देवी देवताओं के शान के मुताबिक गधे पर सुरंगी झूल डाली। बबूल का ढोर चंदन का ढांचा बनवाया। मूर्तियाँ तो वे ही थीं, पर कुम्हार का रुतबा काफ़ी बढ़ गया। गधे पर मूर्तियाँ लादे जब वह तयशुदा मुहूर्त पर पहुँचता तो लोग उसे बधाते, आरती उतारते, मालाएँ पहनाते, गुलाल उछालते। औरतें गधे पर भी हथेलियों से गुलाबी छापे लगाती, मांडड़े चितेरती। मूर्तियाँ गढ़ने वाला कुम्हार तो घी के पकवान खाता ही था, पर साथ ही साथ गधे के ठाठ भी कम नहीं थे। लपसी, खीर, गुलगुले, घेवर और मालपुए खा खा कर वो कौड़े की तरह चमकने लगा। उससे पहले शायद ही किसी गधे की ऐसी मौज बनी हो। लोग बाग दूर से ही कुम्हार और गधे को पहचान जाते, हाथ का काम छोड़कर उसकी ओर दौड़ते, मूर्तियों को भी हाथ जोड़कर प्रणाम करते, औरतें गीत गाती। पर गधे की अक्ल को क्या कहें कि उस खातिर और आव भगत से उसे यह भरम होने लगा कि वह उसके चरणों में शीश नवाते हैं, दंडवत करते हैं। बनाव सिंगार से लदी सुंदर सलोनी रमणियाँ उसी के लिए गीत गाती हैं। नरम नरम अंगुलियों से उसी के लिए मांडड़े चितेरती हैं। गधे का मालिक कुम्हार तो अपनी हैसियत अच्छी तरह जानता था, पर सुंड मुसुंड गधे का दिमाग फिर गया। ऐसा काहिल हुआ कि जब भी मौज में आता रुक जाता।
पेट भरने पर भी गुलगुलों में मुँह डाले रहता। औरतों के गीत गाती टोली से टलना ही नहीं चाहता। मजबूरन कुम्हार को उसकी धुनाई करनी पड़ी। तो उसे न चाहते हुए भी वहाँ से चलना पड़ा। दुखी मन से कुम्हार को बददुआएँ दे देता। एक मर्तबा गौने पर आई नई बहू का कुंवारा रूप देखकर उसका एक अंगुल भी आगे बढ़ने का मन नहीं हुआ। कोचते कोचते कुम्हार की नाक में दम आ गया, पर पट्ठा टस से मस नहीं हुआ। बजरंग बली की मूरत की थापना का मुहूर्त निकला जा रहा था। आखिर कुम्हार का दिमाग गर्म हो गया। जमकर उसकी मरम्मत की। लहू लुहान होने पर उसे बेबस चलना पड़ा, पर मन में पक्की गांठ ली कि मुफ्तखोर हत्यारे कुम्हार के पास अब नहीं रहेगा। इतने लोग लुगाइयों के सामने इतनी बेहरमी से मारा, कुछ तो लिहाज मुरव्वत करनी थी। सयानों ने कितना लताड़ा, पर उसके कान पर जू न रेंगी। जाने कहाँ की मैं है? दिमाग आसमान में चढ़ा है। वो कोई मामूली गधा होता तो लोग उसके चरणों में शीश क्यों नवाते? मेहंदी रचे हाथों से बहू बेटियाँ छापे क्यों लगाती? उसे पकवान क्यों परोसती? सभी देवता और आदमी जब एक सरीखे नहीं होते तो सभी गधे भी एक सरीखे नहीं होते। वो अवतारी गधा ना होता तो कौन उसे सर आँखों पर बिठाता? यह बात उसके रोम रोम में घर कर गई। क्यों किसी की गुलामी करें? साला सर पर मूर्तियाँ ढोकर ले जाएगा, तब पता चलेगा। सारी मटर गश्ती ठिकाने आ जाएगी। इस भरम के दूसरे ही दिन वो रस्सी तुड़ाकर भाग छूटा। एक एक घर उसका जाना पहचाना था। सीधे एक महाजन के यहाँ जा पहुँचा। कुम्हार के साथ वहाँ काफ़ी खातिर हो चुकी थी। पाँच मंदिर तो उसने खुद बनवाए थे। छक कर घेवर और मालपुए खाए थे। चितेरते ही नथुओं में घी की महक घुल गई। सेठ के छोटे लड़के की बारात चढ़ रही थी। गुड़ की मांगलिक लपसी से एक बड़ी कड़ाही भरी थी। खाने की तैयारी हो रही थी कि हमेशा वाली खातिरदारी और मान सम्मान के भरोसे वो मस्तानी चाल से कड़ाही के पास गया। इधर उधर देखभाल करने की क्या ज़रूरत?
भरम के गुमान में कड़ाही में मुँह डालकर लपसी खाने लगा। सहसा नाई की नज़र उस पर पड़ गई। उसने न तो छापे देखे, ना मानणे। जलती हुई लकड़ी खींच कर नाक पर दे मारी। उसकी आँखों के सामने बिजली चमकी। हक्का बक्का खड़ा रहा, जैसे काठ मार गया हो। भागने का भी होश न रहा। फिर नाई के कैसी कोताही, पीठ पर चार पाँच एक और जमा दी। वो रेंकता हुआ सर पर पाँव रखकर भागा। शायद जल्दी जल्दी में उसे पहचाना नहीं। जलन की चरमराहट जरा कम होने पर वो एक जाट के यहाँ जा पहुँचा। वहाँ भी काफ़ी मज़े लूट चुका था। दूध, दही और हलवा। चौधरी ने तीनों देवरों की थापना करवाई थी। कुम्हार को सोने की चौकी मिली थी। गधे के बदन पर भी गुलाबी छापे मांडे थे। मेहंदी का टीका निकाला था। उसका सभाग कि चबूतरे पर ही रोटियों की टोकरी रखी थी। आड़े दिन तो दही सोगरे भी काफ़ी। टोकरी में मुँह डालकर भचड़ भचड़ सोगरे खाने लगा। चौधरी हाथ में जई लेकर बाहर आया तो उसकी आँखें दहक उठी। पंजे के बल होकर पीठ पर ऐसा करारा वार किया कि वो धूल चाटने लगा। उसका गुस्सा तब भी कम नहीं हुआ। पेट पर दनादन चार पाँच और जमा दी। हर चोट के साथ उसकी आँखों के आगे बिजली चमकती। गधा मार खाने में मज़बूत होता है, दूसरा जानवर होता तो उठ भी नहीं पाता। पर वो तो ठोकरों के साथ ही आपा संभालकर घोड़े की रफ्तार से भागा। राह में उसके देखे भाले लुहार का घर आया। धौंकनी चल रही थी, पास ही बीज के लिए बाजरी की गठरी खुली पड़ी थी। ना कुछ बाजरी के लिए कौन मना करेगा? मुँह डालकर बकल बकल खाने लगा। फर फर की भनक सुनकर लुहार ने मुड़कर देखा। मार से लहू लुहान गधा यहाँ भी बाज नहीं आया। लुहार के कलेजे में भट्टी दहक उठी। लाल सुर्ख हंसिए के मूठ पकड़कर उसके पुट्ठों पर डाम जड़ दिया। चमड़ी जलने की चरड़ सी आवाज़ हुई। थोड़ा सा धुआँ उठा, रेंकने की ताकत भी ना बची। मुँह उठाकर सर पट भागा। बिना देखे सीधे कुमार के बाड़े की ओर। भरम का जाला कट गया कि कुम्हार के बाड़े के अलावा कोई आसरा नहीं। मूर्तियाँ ढोने से बेहतर कोई काम नहीं। भरम की जितनी मार खाई और जो डाम उगड़ा वो ही बहुत। बैठे बिठाए कैसी तो मत ओढ़ ली।
जाने बूझे हाथ का परस पाकर उसने आँखें खोली। कुम्हार प्यार से सहलाते हुए बोला, मैं जानता था कि तू वापस आएगा। वो चुपचाप पूंछ हिलाते आँसू बहाने लगा। सोचने लगा, किसी दिन हंसिए की यह जलन भी खत्म होगी, ज़रूर खत्म होगी, पर भरम के मानड़े का दाग कभी नहीं मिटेगा।